Hello friends, welcome to all of you on BINDA GS FORUM. तो फ्रेंड्स, बहुत बड़ी अपडेट है, इसे आप लोग स्किप ना कीजिएगा प्लीज़, और शुरू से अंतिम तक वीडियो को ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ये एक ऑफिशियल अपडेट आ गई है। देख लीजिए, आ, कल ही का आया है, लेकिन आ, मैं सोच रहा था कि कब मुझे ऑथेंटिक और एक प्रिंटेड मटेरियल मिले कि मैं आपको उसके माध्यम से विथ प्रूफ के साथ ये बता सकूँ। ठीक है, तो मैं चाहता तो कल भी इसे बता सकता था, लेकिन आ, मैं सोचा कि कुछ ऑफिशियल टाइप का ऐसा है तो मैं आपको बताऊं, और मुझे ये फाइनली मिल गया। तो देखिए क्या है, CTET की वैधता पर NCTE का बड़ा फैसला, अब आजीवन मान्य होगा CTET का प्रमाण पत्र। मतलब कि सेंटर टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट जिसे कंडक्ट कराती है, उस वो अब सात साल के लिए नहीं, अब लाइफ टाइम के लिए वैलिड होगा। तो आइए देखते हैं क्या ये खबर है। तो देखिए, ये आपका है ऑफिशियल, आप लोग वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। देख लीजिए, in in accordance with provision of sub section, तो ये 23 ऑफ द आर टी मतलब राइट टू एजुकेशन एक्ट 21 ए के अकॉर्डिंग इसे किया गया है। और आइए देखते हैं क्या ये विशेष खबर है। आप लोग देख सकते हैं कि केंद्र सरकार ने शिक्षक बनने के इच्छुक नौजवानों को भारी राहत दी है। अब उन्हें हर रास्ता, उन्हें हर सात साल में शिक्षक अर्हता परीक्षा टीटी पास करने की ज़रूरत नहीं होगी। आप एक बार जैसे नेट, जीआरएफ, एसआरएफ का पेपर होता है, क्वालिफाई कर लेते हैं और उसके लिए आप एलिजिबल हमेशा के लिए लाइफ टाइम के लिए हो जाते हैं। वैसे ही आपको CTET का एग्जाम एक बार देना होगा, अब लाइफ टाइम के लिए अब सात साल का झंझट दूर हो गया, बल्कि एक बार टीटी पास करने पर जीवन भर के लिए मान्य रहेगा। तो ये फ्रेंड्स, ये बहुत बड़ी अपडेट है। आगे देखते हैं क्या, national council for teacher education के चेयरमैन विनीत जोशी ने कहा कि टीईटी को अब जीवन भर के लिए मान्य कर दिया गया। अब यह सिर्फ सात साल के लिए मान्य होता, मान्यता होती थी, लेकिन हाल में काउंसिल की बैठक में यह निर्णय लिया गया कि इसे आगे तक एक्सटेंड किया जाएगा, यानी कि लाइफ टाइम के लिए। आगे देखते हैं क्या है, दे, देखिए क्या है। देखिए इसमें साफ साफ लिखा, यह व्यवस्था पूरे देश में लागू होगी। नई व्यवस्था आगे आयोजित होने वाली टीईटी परीक्षाओं के लिए लागू होगी। जो छात्र पहले से टीईटी पास कर चुके हैं, मतलब कि उनके लिए बहुत बड़ा सुनहरा मौका है कि जो लोग CTET क्वालिफाई कर चुके हैं पहले, अब उनको दोबारा एग्जाम देने की ज़रूरत नहीं है। जिनका भी अगर आज से छः साल पूरा हो रहा हो, सात साल पूरा हो, अब वो इससे रिलैक्स हो सकते हैं। अब वो टीचर की बनने की अपनी इच्छा को पूरी कर सकते हैं और कानूनी सलाह लेकर ये फैसला लिया गया है। आइए देखते हैं और क्या है। तो फ्रेंड्स, इसमें साफ साफ वही चीज़ लिखा गया कि टीटी करने के बाद भी कोई व्यक्ति सात साल के भीतर शिक्षक नियुक्त नहीं होता तो फिर उसको टीटी पास करना होता है। लेकिन ये प्रक्रिया बहुत आगे तक खिंचता चला जाता था और एक साइकोलॉजिकल प्रेशर रहता था। और शिक्षण में महिला ज़्यादा है जिनकी पारिवारिक जिम्मेदारियों के चलते कैरियर में अवरोध आ जाता है और दोबारा शुरुआत करने के लिए उन्हें दोबारा टीटी पास करना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, ये फीमेल को ध्यान में रखते हुए, ये वीमेन एम्पावरमेंट को बढ़ावा देने के लिए ऐसा खासकर किया गया, साफ साफ लिखा गया है इसमें। जैसे और लाखों उम्मीदवार भी इससे आ, मतलब कि असमंजस में पड़ जाते हैं। तो उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपी टीईटी पाँच साल के लिए मान्य होती है। अब देख लीजिए, CTET सात साल, यूपी में पाँच साल। तो ये सबसे मतलब छुटकारा ही पा लीजिए आप आ, किसी भी स्टेट के लिए। अब वहाँ पे भी इसकी मांग उठ सकती है और साल में दो बार होता था, जुलाई और दिसंबर में। इस बार का शायद अभी हुआ कि शायद अभी नहीं हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। और ये जो CTET के पेपर वन में भाग लेने वाले सफल उम्मीदवार कक्षा एक से पाँच तक के हैं और आपका दो में कक्षा छः से आठ तक के लिए। तो फ्रेंड्स ये बहुत बड़ी अपडेट है, ठीक है फ्रेंड्स। और आइए इसे कंक्लूड करते हैं। देखिए फाइनल सीईटी के पहले के नियमों के अनुसार CTET सर्टिफिकेट की वैधता सात साल रिजल्ट डेट के बाद से रहती थी, लेकिन अब यह आजीवन भर मान्य होगा, लाइफ टाइम। जैसे नेट, जेआरएफ, एसआरएफ का स्कोर कार्ड लाइफ टाइम के लिए वैलिड होता है, वैसे ही ये भी अब लाइफ टाइम के लिए वैलिड होगा। आपको इस झंझट से मुक्ति मिल चुकी है। अब आप अपने जो भी एग्ज़ाम, जो भी वैकेंसी है उसकी वेट कीजिए और टीचर बनिए और देश को आगे बढ़ने में, आत्मनिर्भर बढ़ने में सहयोग प्रदान कीजिए। और आशा करता हूँ कि जितने भी लोग शिक्षक बनेंगे, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, वो इस आशा के साथ शिक्षक बने। जैसे प्राइवेट स्कूल में पढ़ाई होती है, वैसे ही आप लोग भी वहाँ पे जाके बच्चों को अपने बच्चों की तरह से ट्रीट करके उन्हें क्लास दें और मतलब कि बलगराए नहीं। मैं साफ-साफ कह रहा हूँ, मैं दस में से दस टीचरों को कह रहा हूँ, सब बलगराते हैं। उस वैसी हरकतें ना करें। सरकार मौका आपको दे रही है तो उसे सावधानीपूर्वक उसे उस पर अमल करें। इसी के साथ इस वीडियो को एंड करता हूँ। Thanks for watching and listening. हाँ, ये वर्ड बहुत ही कड़ा और सेंटेंस कड़ा था, लेकिन ये सच्चाई है। आप अपने दिल पे हाथ रख के एक बार बोले, सोचिएगा कि क्या मैं जो बोला वो सही बोला या गलत बोला। Thanks for watching. अगर वीडियो पसंद आएगा तो शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको ऐसी नोटिफिकेशन मेरे चैनल के थ्रू आपको मिलता रहे। Thanks for watching and listening again on BINDA GS forum. Thank you. जय हिंद, जय भारत।